Hello friends, welcome to NS classes. My name is Neetu. आप सभी को पता है कि अभी जो है आपका TGT कंप्यूटर साइंस का एग्ज़ाम हुआ है, उसके अंदर हम बात करेंगे जो आपका सेक्शन वन था, यानी कि जो COMMON PAPER था, like hindi, English, math, reasoning और जीएस। सबसे ज़्यादा जो बच्चों को डर लग रहा है जीएस के अंदर, उसमें जो है कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे और लेवल जो है वो कैसा आया था, तो वही सारी चीज़ें जो है डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके जीएस की, जिसमें बच्चों को ज़्यादातर डर लग रहा है कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे गए थे, क्या कौन कौन से ऐसे टॉपिक हैं जो आपको करने ही करने हैं, ताकि जो है आप जीएस में भी जो है एटलीस्ट टेन टू ट्वेल्व marks को जो है सिक्योर कर सको। ठीक है, तो सबसे पहले देखो जीएस। जीएस में से जो क्वेश्चन पूछे गए थे, सबसे पहला क्वेश्चन मैं हमेशा कहती हूँ कॉन्स्टिट्यूशन को हमेशा करना, कॉन्स्टिट्यूशन और आर्टिकल हमेशा बिल्कुल जो है करके जाना। तो कॉन्स्टिट्यूशन अच्छे से कर लेना, आर्टिकल जो है अच्छे से कर लेना। ठीक है, तो दो तीन क्वेश्चन जो है आपके कॉन्स्टिट्यूशन से पूछे गए थे। ठीक है, अपने साथ के साथ नोट डाउन करते चलो। उसके साथ जो है तीन से चार क्वेश्चन आपके फाइनेंशियल में से आए थे। ठीक है, जो आपका जो अभी दो हज़ार इक्कीस का जो बजट वगैरह है, यहाँ से जो है आपके क्वेश्चन देखने को मिले थे। तो फाइनेंशियल में से आपको तीन से चार क्वेश्चन जो है देखने को मिले थे। दो से तीन क्वेश्चन जो है कॉन्स्टिट्यूशन, तीन से चार क्वेश्चन जो है फाइनेंशियल। ठीक है, उसके बाद बात करें सब स्पोर्ट्स में, स्पोर्ट्स में जो है आपके क्वेश्चन आए थे दो से तीन। तो भाई आप जो करंट में जो भी स्पोर्ट्स हैं अभी लास्ट टू जो फोर टू फाइव मंथ का है उसको अच्छे से कर लेना, जितने भी स्पोर्ट्स वगैरह हैं, कौन सा कहाँ होने वाला है, ये सारी चीज़ें। ठीक है, उसके बाद हेड क्वार्टर, हेड क्वार्टर में से एक क्वेश्चन आया था। ठीक है, हेड क्वार्टर में से एक क्वेश्चन पूछा गया था। उसके बाद रिवर का एक क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, किसका क्वेश्चन पूछा गया था? रिवर का। तो भाई ये जो चीज़ें हैं ना, ये बिल्कुल कॉमन है, इतना तो आप करके जाना। अगर आप इतना कर लोगे तो एटलीस्ट टेन जो है टेन मार्क्स जो है सिक्योर कर लोगे अपने जीएस के अंदर। ठीक है, ये तो था आपका जीएस का पोर्शन। अब हम बात कर लेते हैं आपके hindi की। ठीक है, तो hindi की बात करें तो hindi और English जो है वो आपका काफ़ी इजी आया था। अगर आपने नॉर्मल अगर आपने पढ़ा हुआ है तो आप आराम से जो है क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हो और अच्छे खासे मार्क्स ले सकते हो। ठीक है, फिर भी जो है अगर आपने रिवीजन नहीं की है तो एक बार एग्जाम में जाने से पहले इनको एक बार रिवाइज कर लेना। ठीक है, उसके बाद बात करें math की। math जो है आपका ईजी था, लेकिन थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग था, क्वेश्चंस बनाने में थोड़ा टाइम लग रहा था। तो math आपका जो क्या था, टाइम कंज्यूमिंग था। ठीक है, अगर जिसकी ने प्रैक्टिस की हुई है तो वो math के क्वेश्चन फटाक से सॉल्व कर सकता है, जिसने नहीं की हुई उसको थोड़ा टाइम लग रहा था क्वेश्चन बनाने में। ठीक है, reasoning आपकी काफ़ी ईजी आई थी। reasoning में बच्चे ज़्यादातर कह रहे हैं कि मैम अट्ठारह से उन्नीस मार्क्स जो है आराम से कोई भी बच्चा ले सकता है। ठीक है, तो reasoning आपकी काफ़ी इजी थी, hindi English आपकी इजी थी, math भी आपका इजी था, लेकिन थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग था। जीएस भी जो है नॉर्मल जो कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, आर्टिकल हो गया, ठीक है, उसके बाद जो है आपका फाइनेंशियल हो गया, स्पोर्ट्स हो गया, हेडक्वार्टर हो गया, रिवर हो गया, यहाँ से क्वेश्चन आए थे। ठीक है, डे वगैरह भी अपना कर लेना। उसके बाद बात करें आपके टीचिंग एप्टीट्यूड की, क्योंकि टीचिंग एप्टीट्यूड देखो सेक्शन वन में तो नहीं था, लेकिन जो आपका कंप्यूटर वाला सेक्शन है वहीं पर आपका जो है टीचिंग एप्टीट्यूड में से क्वेश्चन आए थे। ठीक है, तो टीचिंग एप्टीट्यूड के क्वेश्चन थे एटलीस्ट जो है वो एट, एट तक जो है आपके क्वेश्चन आए थे, पाँच से आठ, यानी कि आठ से दस क्वेश्चन आप मान के चलो कि भाई नब्बे मार्क्स का आपका कंप्यूटर है और इतना ही है। ठीक है, तो भाई किसी क्वेश्चन किसी में आपको पाँच क्वेश्चन मिल सकते हैं, किसी में आठ, किसी में दस, दस से क्वेश्चन ज़्यादा नहीं आएंगे। तो टीचिंग एप्टीट्यूड के क्वेश्चन आए थे, तो बिल्कुल आए थे। जो बच्चे बार बार पूछ रहे हैं मैम टीचिंग एप्टीट्यूड आया था या नहीं आया था, तो टीचिंग एप्टीट्यूड से आपके क्वेश्चन पूछे गए थे। ठीक है, तो बस इतना ही था भाई, इससे ज़्यादा जो है आपका नहीं था। तो भाई जिन बच्चों का सात तारीख को एग्ज़ाम है वो अपनी प्रिपरेशन को बनाए रखें, GS को बिल्कुल करें। मैं बिल्कुल नहीं कह रही कि भाई आप GS, GS के पोर्शन को छोड़ के जाएं, क्योंकि GS में से ऐसे क्वेश्चन हैं अगर आपने एक बार पढ़ लिया ना, स्पोर्ट्स जैसे कर लिया, करंट में जितने भी स्पोर्ट्स होने वाले हैं, तो ऐसे क्वेश्चन है कि एक सेकंड भी नहीं लगेगी क्वेश्चन को बनाते हुए, ठीक है, और आपको जो है नंबर मिल जाएंगे। उसके बाद जो है कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन एक बार पढ़ लोगे तो बहुत ईजी है, ज़्यादा टफ नहीं है। एक घंटे की वीडियो कहीं पर भी आपको ईजिली मिल जाएगी और एक घंटे में आपके दिमाग में फिट हो जाएगा वो, ठीक है। आर्टिकल देख लेना, डे वगैरह देख लेना जो अभी रिसेंट में लेकिन लाइक मार्च, अप्रैल और मई, जून, जून तक के, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है, एक बार कर लेना, एटलीस्ट आप जो है दस से बारह मार्क्स सिक्योर कर सको GS के अंदर। hindi English जो reasoning थी वो बहुत ईजी थी, तो इन पे ज़्यादा टाइम मत लगाना, ठीक है। तो I hope जिन जिन बच्चों के बार बार पूछ रहे थे मैम GS कैसा आया है और टीचिंग एप्टीट्यूड आई है या नहीं आई है, तो सभी के डाउट क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है या कुछ पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी है तो फटाफट लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर नहीं किया है तो। अभी हम वेट कर रहे हैं थर्ड शिफ्ट का, मतलब आपकी जो सेकेंड शिफ्ट है, देखो आपका जो टोटल पाँच शिफ्ट में पेपर होना है, दो शिफ्ट जो है आपकी आज होनी थी कंप्यूटर की और तीन शिफ्ट जो है वो आपकी सात तारीख को होंगी, ठीक है। तो फर्स्ट शिफ्ट में आपकी जो सेकेंड शिफ्ट है उसी को बोल रही हूँ, और सेकेंड शिफ्ट जो अभी आपकी जो थर्ड में होगा वही, क्योंकि फर्स्ट शिफ्ट में आज आपका कोई भी कंप्यूटर का एग्जाम नहीं था, तो हमारे लिए तो फर्स्ट और सेकंड ही है, क्योंकि दो शिफ्ट आज होंगी और तीन शिफ्ट जो है वो नेक्स्ट जो है सात तारीख को होंगी, ठीक है। तो डाउट जो है क्लियर कर लेना, कहीं बोलो कि मैम सेकंड शिफ्ट में हुआ था, लेकिन भाई कंप्यूटर के लिए तो वो फर्स्ट शिफ्ट ही थी, क्योंकि कंप्यूटर का तो पहली शिफ्ट में पेपर ही नहीं हुआ, ठीक है। तो डाउट क्लियर है भाई, डाउट क्लियर तो फटाफट लाइक कर दो। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में थोड़ी देर के बाद, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.